आज के इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि पाइप में जो Elbow लगा है कितना भी Degree का हो, अगर आपको मालूम नहीं है ये कितना Degree का है, अगर Degree भी दिया हुआ है तो आप बहुत ही आसानी से चेक कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि Degree कैसे चेक करते हैं, कैसे निकालते हैं। मैं आपको परफेक्ट आज चेक करके दिखाऊंगा कि ये कितना Degree में है, इसलिए कि आप लोग जब पाइप फिटअप करते हैं तो ड्राइंग में तो दिया रहता है कि 45 Degree में फिटअप करना है, 30 Degree में, कोई भी Degree में फिटअप करना है। बट क्या होता है कि उसको चेक करने के लिए हम लोग को माइंड में ये नहीं आता है कि इसको कैसे चेक करना है। तो आज के इस वीडियो में हम लोग सीखेंगे कि कोई भी Degree अगर दिया हुआ है, नहीं भी दिया हुआ है, जिसका जैसे इसका भी Degree नहीं दिया हुआ है, कितना Degree में है, कि बहुत ही आसानी से आज हम लोग जानेंगे कि इसका Degree कैसे निकालते हैं। तो आइए हम लोग निकाल के चेक करते हैं। सबसे पहले आपके पास एक राइट एंगल होना चाहिए, एक स्केल होना चाहिए और एक टेप होना चाहिए। और प्लीज़ वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिए और सब्सक्राइब करके साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूं आपके पास नोटिफिकेशन जाते रहे। तो आइए हम लोग निकालते हैं कैसे चेक होता है। आपको ये सेंटर में एक स्केल पकड़ लेना है और लाइन डोरी भी आप पकड़ सकते हैं। अभी एक ये स्केल हो गया, ऐसे ही आपको पकड़ लेना है, ठीक है। किसी भी Degree में है आप बहुत ही आसानी से निकाल सकते हैं, ठीक है। और एक आपको लाइन डोरी ऐसे आपको पकड़ लेना है, एक लाइन डोरी ऐसे ऐसे आपको पकड़ना है, ऐसे, ठीक है, ताकि आपका एक Degree का भी आपका डिफरेंस नहीं आएगा। अभी मैं जो आपको फार्मूला बता रहा हूँ, जो तरीका बता रहा हूँ, कितना भी Degree में होगा आप बहुत ही आसानी से चेक कर लेंगे ये कितना Degree में है। और ये जो है ये लाइन डोरी, इसको ऐसे टच नहीं करना है आपको। इसमें ये जो पाइप है ये पाइप में मैचिंग करके ये जो आ रहा है इसी में आपका Degree बनेगा। ये नहीं कि आप ऐसे करेंगे तो परफेक्ट नहीं आएगा, ठीक है। तो और आपको एक राइट एंगल ले लेना है, ठीक है, ऐसे राइट एंगल लेके और आपको ये पाइप में ऐसे टच होना चाहिए, ऐसे टच होना चाहिए, ठीक है। और ऐसे ही आपको टच होने के बाद आपको ये देखिए, ये पाइप में ये स्केल टच होना चाहिए और ये मैचिंग करके लाइन डोरी आपको पकड़ना है, ठीक है। लाइन डोरी नहीं भी रहेगा बट लाइन डोरी है तो क्या है कि हमारा परफेक्ट आएगा, ठीक है। इसलिए कि आपको अभी इसका Degree मालूम नहीं है कि ये कितना Degree में है, तो इसका Degree हम लोग परफेक्ट करेक्ट निकालेंगे कि ये कितना Degree में है। तो इसलिए अगर Degree मालूम रहेगा तो एक दो मिली इधर उधर करेंगे तो मुश्किल नहीं है। और आपको टेप से ये नाप लेना है कि कितना है, ठीक है। ऐसे आपको पकड़ के और यहाँ से लेकर और यहाँ तक ये जो पॉइंट है ऐसे आपको टेप से नाप लेना है। कितना आ रहा है? सिक्सटी सिक्स एम एम आ रहा है, ठीक है। ये कितना आ रहा है? सिक्सटी सिक्स यानी छाछठ एम एम आ रहा है, ठीक है आपका। ऐसे ही आपको ये छाछठ एम एम लिख लेना है। ये आपका छाछठ एम एम हो गया और ये आपको ये भी चेक करना है, दो आपको नापना है, ठीक है। आपको चेक करना है, ये पॉइंट मिलाना है, ठीक है। आपको ये पॉइंट मिलाना है, ये जो लाइन डोरी का स्केल का ये कट पॉइंट आ रहा है ये वाला, ये आपको यहाँ पे टेप से नापना है ऐसे करके, ठीक है। अब ये आपका आ रहा है एक सौ सत्रह एम एम यानी वन वन सेवन, या ये आपको वन वन सेवन आ रहा है, ठीक है। ऐसे ही आपको ये वन वन सेवन आ रहा है, तो ऐसे आप निकाल के चेक कर सकते हैं। ये वन वन सेवन हो गया, ये सिक्सटी सिक्स एम एम ये हो गया। अभी इसको हम लोग कैलकुलेट करके निकालेंगे ताकि कितना Degree में है। तो आपको Degree निकालने के लिए ये कितना आया था, सिक्सटी सिक्स एम एम आया था। तो ये सिक्सटी सिक्स आपको क्या करना है, भगे। देखिए हम लोग को इसको Degree निकालना है, तो इसको Degree निकालना है तो पहले छाछठ एम एम लिखना है, ठीक है। छाछठ एम एम लिखने के बाद छाछठ एम एम भगे वन वन सेवन आपको लिखना है। सिक्सटी सिक्स भगे ये कितना आया था, वन वन सेवन आया था आपका, ठीक है। तो ये वन वन सेवन आपको लिखना है, वन वन सेवन बराबर आपको ये शिफ्ट दिया है, ठीक है। ये शिफ्ट दाबेंगे बराबर शिफ्ट टेन टेन आपका Degree निकल के आ गया कितना, ट्वेंटी नाइन Degree ये आपका निकल के आ गया ट्वेंटी नाइन पॉइंट टू, यानी ये आप Degree बहुत ही आसानी से ऐसे ही आपको निकालना है। और कुछ भी डाउट है तो आप कमेंट करके लिखिए। और आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.